स्वामी जिनको तपो भुमिरे तपस्या करुछंती प्रधान मंत्री मोदी लोकस भा ओविधान सभा निर्बाद जनर सेस्थ दिनर प्रचार सारीबा परे स्वामी विवेका नंदंको तपो भुमिरे पहंची थिले मोदी स्वामी जिनको तपो भुमिकू प्रधान मंत्री मोदी वाचिवा पच्छरो करण है उच्छी एठारे स्वामी विवेका नंदो दिव्यो ज्यानो लाभ करी थिले प्रधान मंत्री मोदी प्रथमे थिरू अनंतो पुरम्ठारे पहंची थिले सेठारू एमाई सोत्तर हिलिकप्टर जोगे कन्या कुमारी रे पहंची थिले एठारे सुर्जैस्तो देखि थिले प्रधान मंत्री परे बोसी चंती ध्यानो मुत्रा रे ये जो 2024 का चुनाव है ये धर्म युद्ध की तरह है इसमें एक तरफ वो लोग हैं जो धर्म के साथ खड़े हैं दूसरी तरफ वो लोग हैं जो धर्म को मिटाना चाहते हैं आसूरी शक्तियों से लड़ने के लिए आसूरी शक्तियों का विनाश करने के लिए एक अध्यात्मिक शक्ति की ज़रूत होती है पहले भी प्राचीन काल में जब सूरसूर संग्राम हुआ देवासूर संग्राम हुआ जब आसूरी शक्तियों बहुत बढ़ जाती थी तो उनके विनाश के लिए रिशी मुनी महात्मा साधना करते थे जब तप और साधन करते थे तो मुझे लगता है कि एक अध्यात्मी कूर्जा को अरजित करने के लिए नरेंद मोदीजी इस समय स्वामी विवेकानद की शरण में गए मोदी एह स्थानों को तपोस्या पाई भाचिवा पच्छरों रहस्य हला एही तप भुमी स्वामी विवेकानदंक जिबन रे बड़ परिबर्त नाणि थिला स्वामी जी सारा भारत बर्स बुलिवा परे एह स्थानों रे तिन्नी दिनर तपस्या परे बिकसित भारतर सपन देखी थिले बिजेपी नेतांको कोहिवा अनुसरे प्रधान मंत्री मोदी एहिस्तानों कु बाचिवा पच्छरों कारण हला स्वामी जीनको बिकसित भारतर सपनों कु साकार करी पा पुराण सास्त्रों मुसरे एहिस्तानोरे मा पार्बोती भगबान सिभंकु पाई तपस्या करी थिले प्रधान मंत्री मोदी कुन्या कुमारीरे तपस्या करी जातियो एकोतारो बार्ता देई छन्ती मोदी ध्यान मुद्रारे धिवा समरे 2000 पुलिस कर मी सुरख्या दाई तोरे नियो जिता चन्ती मोदीनको तपस्या कु दुर्ष्ट्रे रखी परजट कमानंकु समुद्र कुलो बुलिबा पाई गुरुबा ठरू सनिबार परजन्तो बारण करा जाई छी बेसरकारी बोर्ट गुरिक्या मध्या चाली बन ही जून एको तारिख अपरान तिनिटा 33 निटरे मोदी गन्या कुमारी रूप विदायनेवे बिरो रिपोर्ट और गस्निउज आपनों को पिलाटीरो पाठ पड़ा ओग केरियर को प्रभविता करू छी कि आपनों सितिपें विद्रो तकी तेवे आजी ही असन्तु आपनों चाहुंतीवा मनला की सम्पू नाबासिक स्कूरू टीस्टी गुरुकुल गोठ बाठन भूबनिस्वा